तो फ्रेंड्स स्वागत है आपका हमारे YouTube channel में। तो यहाँ पे मेरे सामने जो कि आप ये फ्रिज देख पा रहे हैं, हालांकि ये काफ़ी पुराना फ्रिज है एविएटर कंपनी का, जो कि एविएटर आप नाम से हो सके आप परिचित ना हो, बट ये फ्रिज काफ़ी पुराना है। आपको एल जी, सैमसंग, एविएटर या फिर आ, क्या बोलते हैं और भी कंपनी से फ्रिज से कोई मतलब नहीं है। आपको इसमें बताने वाले हैं, अगर आपके भी फ्रिज में काफ़ी ढेर सारा अगर बर्फ़ जमता है और नीचे का पार्टीशन में आपका ठंडा नहीं होता है, बस ऊपर में ढेर सारे जैसे आप ये बर्फ़ देख पा रहे हैं, अगर इस प्रकार आपका भी फ्रिज में काफ़ी ज़्यादा बर्फ़ जमता है तो उसका मतलब रीज़न क्या है, मतलब किस कमी के कारण आपका ये काफ़ी ज़्यादा बर्फ़ जमता है। अब अगर पूरे अगर 24 घंटे 30 घंटे अगर चलाते हैं तो फिर भी आपका ये बर्फ़ जमता ही जाएगा, जमता जाएगा। ऑटो सिस्टम इसमें जो होता है वो तो खैर काम करेगा, बट फिर भी आपका ये बर्फ़ जमता ही जाएगा। तो वो रीज़न क्या है, मतलब दो रीज़न इसमें होते हैं आपको बर्फ़ जमने को। एक तो रीज़न होते हैं जो कि यहाँ पे एक सेंसर देख पा रहे हैं, जो कि एक सेंसर लगा होता है, सेंसर ऊपर में वायर गया रहता है, जितना ठंडा रहेगा और जितना आप रेगुलेट किए रहेंगे उसके हिसाब से आपका वो सेंसर मतलब आपको फिर तुरंत ऑफ करेगा, ऑन करेगा। एक सेंसर ख़राब रहेगा तब आपका ये बहुत ज़्यादा ढेर सारा जो कि बर्फ़ जमता है। और एक जो कि रीज़न होता है, जो आपका ये दरवाज़ा बंद होता है उसका मतलब बता दे जो ग्रिप मतलब रबड़ होता है, मतलब उसको जो आपको दिखा देते हैं यहाँ पे, ये जो आप रबड़ देख पा रहे हैं, ये जो रबड़ होता है वो रबड़ के कारण भी मतलब दरवाज़ा अच्छे से बंद होता नहीं है, तो उसके कारण जो कि बाहर की गैस अंदर जाती रहती है, तो ठंडा और गर्म मिल करके मतलब वो आपका पूरा मतलब जो होता है कंडेंसेशन हो, होने लगता है। उसके कारण जो होता है आपका पा, पूरा पानी जो होता है वो आइस में बदलने लगता है, उस कारण आपका जो बर्फ़ काफ़ी ज़्यादा जमने लगेगा, काफ़ी प्रॉब्लम भी होती है इस कंडीशन में। तो आपको दो चीज़ बस देखना है, एक चीज़ आपको कि आपका जो रबड़ है वो रबड़ आपका सही से है, बंद हो जाता है या फिर नहीं होता है, गैस लीक तो नहीं कर रहा है अंदर की बाहर, और एक जो है कि सेंसर चेक कर लीजिएगा, उसके कारण आपका होता है। तो उम्मीद करते हैं फ्रेंड आपको वीडियो अच्छी लगी, अगर अच्छी लगी लाइक कमेंट शेयर करना ना भूलिएगा। मिलते हैं फिर अगली वीडियो में, टेक केयर, बाय बाय।